अस्सलाम everyone, welcome to the channel code tech. तो आज हम गिट के अंदर कमांड्स देखने वाले हैं। जितना भी अभी तक हमने थियोरेटिकल टॉपिक डिस्कस किए हैं उसको आज हम प्रैक्टिकली देखेंगे कि हम उसको किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं गिट के टूल पर। तो सबसे पहला जो टास्क हमारा है वो हमारे पास क्या है, गिट को Install करना, पहले download करना, फिर उसको Install करना। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले कोई भी ब्राउज़र आपने ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आपने क्या लिखना है, Git download. ये आप लिखेंगे तो हमारे पास क्या होगा, एक दफ़ा डेटा ऑन कर देता हूँ। गिट को download जो फर्स्ट लिंक हमारे पास आएगा उसको आपने ओपन करना है। ओपन होने देते हैं। तो ये हमारे पास ये वेबसाइट है, गिट की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ से हम गिट को download करेंगे। तो इसका जो लेटेस्ट वर्जन है 2.40 इसका वर्जन है। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे मैक ओएस के लिए अगर आपने download करना है तो इस पर क्लिक करना है, विंडो के लिए download करना है तो इस पर क्लिक करना है, लिनक्स यूनिक्स के लिए download करना है तो इसके लिए क्लिक करना है। तो हमने किस किसके लिए करना है, विंडो के लिए करना है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास दो आपको ऑप्शन देगा। सबसे पहले आपको 32 बिट के लिए और 64 बिट के लिए आपने विंडो का वर्जन चेक कर लेना है कि आपके पास 32 बिट है या 64 बिट है, उसके लिहाज से आपने download और Install करना है। क्योंकि अगर आपने विंडो आपके पास 64 है, 32 Install कर लिया तो प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपने क्या करना है, 64 पे क्लिक करना है। मेरे पास 64 है तो मैं 64 को download कर रहा हूँ। तो ये मेरे पास Install होना, download होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जब ये download हो जाएगा, मेरे पास ये पहले से डाउनलोडेड है, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे download पे आता हूँ। तो इस पे मैं क्या करता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास ये ऑप्शन मुझे दे रहा है। तो आपने सिंपली क्या करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट पे क्लिक करना है, तो आपके पास ये download हो जाएगा। तो ये मेरे पास download हो रहा है। जब ये हमारे पास download हो जाएगा तो हमने जिस पे काम करना है उसका नाम होता है गिट बैश। तो हमने गिट बैश को ओपन करना है, वहाँ पे अपना सारा प्रैक्टिकल जितना भी काम है वहाँ पे हमने सारा काम वहाँ पे करना होता है। तो हम क्या करते हैं, फिर गिट बैश को ओपन कर लेंगे, इसको Install होने देते हैं।
तो ये मेरे पास इंस्टॉल हो चुका है। तो मैं इसको क्या करता हूँ, फिनिश कर देता हूँ। जब ये हमारे पास फिनिश हो जाएगा तो मैं अब क्या करता हूँ, यहाँ पे सर्च बार में आऊँगा, मैं यहाँ पे लिखूँगा गिट बैश। गिट बैश को मैं सिंपली ओपन कर लूँगा। इसका फ़ॉन्ट बड़ा कर लेते हैं। अब हमने क्या करना है, अब हमने कुछ कमांड्स होती हैं वो हमने देखनी है। तो सबसे पहली जो कमांड है वो हमारे पास क्या है, यहाँ पे हम लिखते जाएंगे। तो सबसे पहले हमने download किया और Install किया, फिर हमने देखना है कि गिट में हमारे पास, अब ये जो कमांड है, ये जो कमांड लिखने वाला हूँ ये लिनक्स और यूबंटू पे चलती है। तो गिट अपडेट यानी गिट को अपडेट करना, क्योंकि यूबंटू और लिनक्स के अंदर हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट ये download और Install होके आता है, और हमने क्या करना होता है, सिंपल इसको अपडेट वगैरह कोई भी आई है तो हम इसको अपडेट कर लेते हैं। फिर उसके बाद हम क्या देखते हैं, हमारे पास अगर हमने यूबंटू के अंदर ये सारी कमांड जो अभी तक लिख रहा हूँ ये विंडो के अंदर हमें ज़रूरत नहीं होती। तो Install Git Install यम, क्योंकि हमारे पास कोई भी Install चीज़ करनी होती है तो ये यम का कीवर्ड यूज़ होता है। तो Install, फिर हमने लिखना होता है git minus y, minus y किस लिए, यस के लिए। ये हमारे पास अगर हम इसको इंटर करेंगे यूबंटू और लिनक्स में तो ये हमारे पास उसके अंदर Install हो जाएगा। अब जो कमांड हम लिखने जा रहे हैं ये हमारे पास हर ऑपरेटिंग सिस्टम में वर्क करती है। तो हमने क्या करना है, अगर हमने गिट का वर्जन चेक करना है कि हमारे पास कौन सा वर्जन Install हुआ है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, गिट हाइफन हाइफन वर्जन की कमांड लगा देते हैं। इससे हमें यह पता चलता है कि हमारे पास गिट का कौन सा वर्जन Install हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ गिट हाइफन हाइफन वर्जन। अब ये मैंने लिखा तो मैंने आपको बताया था जो लेटेस्ट वर्जन है वो हमारे पास 2.40.0 वर्जन है हमारे पास गिट का। अब हमने देखना है कि गिट की लोकेशन चेक करनी है, तो उसके लिए कौन सी कमांड होती है, विच गिट। तो ये हमें इसकी लोकेशन बता देता है कि हमारे पास किस जगह पे हमारे पास गिट Install हुआ है। तो ये दो कमांड्स हमारे पास हो गई। पहले हमने देखा कि वर्जन, दूसरी चीज़ हमने देखी विच गिट। विच गिट हमें क्या बताता है, हमें लोकेशन बताता है।
ये हमें लोकेशन प्रोवाइड कर देता है जहाँ पे हमारे पास गिट Install हुआ है। तो अब हम क्या करते हैं, अगली जो कमांड हमने देखनी है वो हमारे पास क्या है। हमने देखा था कि हमारे पास वर्जन कंट्रोल सिस्टम पहले लेक्चर में, उसमें हमने देखा था कि एक टीम होती है जो कि काम कर रही होती है। वहाँ पे क्या होता है कि एक बड़ा प्रोजेक्ट होता है और उसमें बहुत सारे लोग काम कर रहे होते हैं। तो जब वो push करते हैं तो हर बंदे को पता होना चाहिए कि किस बंदे ने push किया है और उसकी ईमेल आईडी क्या है राब्ता करने के लिए। तो इसके लिए हमें सबसे पहला काम जो गिट पे करना है वो हमें क्या करना है, गिट यूज़र नेम हमें सेट करना है ताकि दूसरे लोगों को पता चल सके कि इस बंदे ने चेंज किया और इसकी ईमेल आईडी ये है, वो उससे राब्ता कर सके। तो यूज़र नेम सेट करने के लिए हमारे पास गिट कॉन्फ़िग, कॉन्फ़िग का मतलब configuration, hyphen hyphen global user dot name हमने प्रोवाइड किया और यहाँ पे जो भी यूज़र नेम हमने सेट करना है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं, यानी कि यूज़र वन हमने लिख दिया और एंटर कर दिया। ये हमारे पास यूज़र नेम सेट हो चुका है। फिर हमने क्या करना है, ईमेल आईडी सेट करनी है, तो git config minus minus global, फिर यूज़र डॉट ईमेल, फिर उसके बाद कुछ भी ईमेल आईडी। अभी हम ऐसी लेक्चर है तो हम कुछ भी डमी प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन जब इंडस्ट्री में आप काम कर रहे होते हैं तो आपने यहाँ पे ओरिजिनल अपनी ईमेल आईडी प्रोवाइड करनी होती है ताकि जो भी वहाँ पे बंदा आपके साथ काम कर रहा है वो आपके साथ कम्युनिकेट कर सके, राब्ता आपके साथ कर सके। तो for example A B C at the rate Gmail dot com, ये हमने कुछ भी डमी ईमेल प्रोवाइड कर दी। अब हमने ईमेल आईडी भी सेट कर दी, यूज़र नेम भी सेट कर दिया। अब हमने चेक करना है कि ये सही से सेट हुआ है कि नहीं हुआ। तो उसके लिए हम कौन सी कमांड लगाएंगे, हम गिट कॉन्फ़िग और माइनस माइनस लिस्ट, ये कमांड हमें बताती है जितनी कॉन्फ़िगरेशन हमने सेट की होती है वो हमें बता देती है। तो हमने यूज़र नेम क्या सेट किया था, यूज़र वन, और ईमेल आईडी ये हमने सेट की थी, तो ये इसने बता दी। फिर हम क्या करते हैं, अब हम अपना प्रैक्टिकली काम जहाँ से स्टार्ट होता है, ये तो तब होता है कि जब हम गिट को पहली दफ़ा download और Install किया है, हमने अपनी सेटिंग जितनी भी करनी है ये तब हमें करना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं, गिट को यानी जितना भी हमारा सी एम डी है इसको क्लियर कर देते हैं। तो क्लियर करने के लिए हमारे पास जो कमांड होती है वो क्लियर की होती है। अब हमने क्या करना है कि हमारे पास हमने अपने लेक्चर में देखा था स्टेजेस ऑफ गिट कौन से होते हैं, तो वहाँ पे हमने डीपली डिस्कस किया था कि हमारे पास थ्री स्टेजेस ऑफ गिट होते हैं।
यहाँ पे ये मेरी मशीन आ गई, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ माई मशीन, और इसके अंदर हमने देखा था कि हमारे पास थ्री स्टेजेस होते हैं, थ्री स्टेजेस होते हैं हमारे पास। यहाँ पे जो फर्स्ट वाला हमारे पास होता है ये होता है हमारे पास वर्किंग एरिया, ये हमारे पास होता है स्टेजिंग एरिया, और ये जो हमारे पास होता है ये होता है लोकल रेपोजिटरी। लोकल रेपोजिटरी हमारे पास आ जाती है। ये हमने इन डेप्थ में समझा था कि ये किस तरह से काम करते हैं, तो दोबारा से समझ लेते हैं। तो यहाँ से हमने क्या देखा था कि वर्किंग एरिया हमारे पास कौन सा होता है, जहाँ पे हम अपना ऑपरेशन परफॉर्म कर लेते हैं, जहाँ पे हम काम कर रहे हैं, वो हमारे पास होता है वर्किंग एरिया। स्टेजिंग एरिया कौन सा होता है ये हम इधर डिस्कस कर लेते हैं कि फॉर एग्जांपल ये हमारे पास क्या आ गया, ये हमारे पास आ गया स्टेजिंग एरिया, ये हमारे पास आ गया स्टेजिंग एरिया। अब हमने क्या करना है कि फॉर एग्जांपल ये हमारे पास कुछ यहाँ पे डाटा पड़ा है, ये मेरे पास डेटा पड़ा है, और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे पास जो ये वाला डेटा है सिर्फ ये ही इस स्टेजिंग एरिया के अंदर आए। तो मैं क्या करता हूँ, इसको सिलेक्ट करके स्टेजिंग एरिया के अंदर रख देता हूँ। ये हमारे पास पूरे पीसी का डेटा है, ये वाला, ये वाला हमारे पास पूरी पीसी का डेटा है, और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास सिर्फ ये, इसको आप पीसी भी बोल सकते हो और आप फोल्डर भी बोल सकते हो। तो फोल्डर के अंदर हम फोल्डर बोल देते हैं। फोल्डर के अंदर मैं चाहता हूँ कि सिर्फ ये वाला डेटा मेरा स्टेजिंग एरिया के अंदर आए। तो स्टेजिंग एरिया पे लाने का मकसद ये होता है कि जो जो डेटा मैं सेलेक्ट करता हूँ कि ये ये मैं डेटा मैंने Commit करना है, push करना है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं कर देता हूँ स्टेजिंग एरिया के अंदर अपना डेटा ले आता हूँ। तो ये मकसद होता है उसका स्टेजिंग एरिया का। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इस डेटा को मैं ले आता हूँ इसके अंदर, इसके अंदर मैं ले आया। अब यहाँ से मैंने Commit करना है तो यहाँ से मैं Commit कर सकता हूँ, यानी कि ये दो फाइल्स हैं जो हमने push करनी है। तो ये सारा मतलब होता है स्टेजिंग एरिया का। फिर हमने देखा था कि लोकल रेपोजिटरी कौन सी होती है, यानी कि हमारे सिस्टम के अंदर लोकल रेपोजिटरी होती है। हमने देखा था कि वर्जन कंट्रोल सिस्टम के अंदर हमारे पास लोकल रेपोजिटरी होती है और लोकल रेपोजिटरी पे डेटा जब भेजते हैं उसको क्या कहते हैं, Commit करना। तो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ से यहाँ पे अगर डेटा हमने भेजना है तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं जी गिट ऐड, और अगर कोई फ़ाइल ऐड करनी है तो यहाँ पे फ़ाइल का नाम लिख देंगे। अगर सारा डेटा ऐड करना है तो डॉट लगा देंगे। डॉट का मतलब क्या होता है, जितना भी डेटा है वो सारे के सारा ऐड कर दो। फिर यहाँ से स्टेजिंग एरिया से अब डेटा हमारे पास यहाँ पे आ चुका है, ये डेटा हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। यहाँ से डेटा हमने भेजना है लोकल रेपोजिटरी के अंदर। तो हम कौन सी कमांड लगाते हैं स्टेजिंग एरिया से लोकल रेपोजिटरी पे भेजने को, हम यहाँ पे कमांड लिखते हैं git commit minus M, M का मतलब मैसेज, और यहाँ पे कुछ टैग लिख देते हैं, यानी कि लॉगिन कोड, ये हम लिख दिया। तो ये हमारे पास आ गया। अब हमारे पास जब लोकल रेपोजिटरी के अंदर डेटा आ चुका है, Git Commit से हमारे पास डेटा कहाँ पे आ जाता है, लोकल रेपोजिटरी के अंदर आ जाता है। तो अब हमने ये डेटा कहाँ पे भेजना है, ये हमने सर्वर पे भेजना है, यानी पे Github पे भेजना है। तो ये हमारे पास क्या आ गया, Github। ये हमारे पास Github आ चुका है। अब सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमें कनेक्शन सेट करना करवाना पड़ेगा। तो कनेक्शन सेट करवाने के लिए तो सबसे पहले यहाँ पे इन दोनों को कम्युनिकेट करवाना पड़ेगा। कम्युनिकेट करवाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एरो से शो करा देता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं आऊँगा Github पे आऊँगा। Github पे आपने सबसे पहले अपना अकाउंट बना लेना। अकाउंट बनाने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको शो होगा। तो यहाँ पे आपने रेपोजिटरी बना लेनी है। रेपोजिटरी से आप क्लिक करेंगे, रेपोजिटरी का कुछ नाम दे देना है, यानी कि मैं लिख दूँगा Git लेक्चर। ठीक है, यहाँ पे मैं इसको प्रोवाइड कर देता हूँ और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, क्रिएट रेपोजिटरी पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये हमारे पास रेपोजिटरी बन चुकी है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे रिमोट, ये जो कमांड है हमारे पास, ये कनेक्शन बनाने के लिए होती है, यानी कि मेरे जो मशीन है इसका और Github का कनेक्शन बनाने के लिए, सर्वर का कनेक्शन बनाने के लिए ये कमांड होती है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये कमांड लिख देता हूँ। ये हमारे पास कमांड होती है कनेक्शन बनाने के लिए। अब ये कमांड जब हो जाती है, अब इन दोनों का कनेक्शन बन चुका है। जब ये कनेक्शन बन चुका होता है, अब जो कमांड हमने लिखनी है git push origin master। अब इससे क्या होता है, जितना भी ये डेटा मेरे पास है ये वाला डाटा, ये डाटा सारे का सारा डाटा मेरे पास Github पे चला जाएगा। तो इस तरह से ये सारी कम्युनिकेशन चल रही होती है, ये सारा डाटा हमारे पास इस तरह से ट्रैवल कर रहा होता है। तो ये सारी कमांड जो है हम यहाँ पे लिख देते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, गिट इनिट। इनिट मतलब ये जो हमने डायग्राम देखी, इस डायग्राम में ये चीज़ एक और ऐड हो जाती है, यानी कि सबसे पहले जो हमारा स्टेप होता है वो एक एम्प्टी रेपोजिटरी बनानी होती है। तो ये सारे स्टेजेस ऑफ गिट जो होते हैं वो एम्प्टी रेपोजिटरी के अंदर बनते हैं लॉजिकली। तो हम क्या करते हैं, हमारे पास जो कमांड होती है यहाँ पे गिट इनिट, इनिट से क्या होता है, एक एम्प्टी रेपोजिटरी बन जाती है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, पहले यहाँ पे लिख लेते हैं गिट इनिट हमने लिख लिया। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, गिट ऐड, यानी कि वर्किंग एरिया से स्टेजिंग एरिया पे डेटा ले जाना, वहाँ पे फाइल नेम, अगर कोई एक फ़ाइल लेके जानी है तो फाइल का नेम, अगर सारा डेटा लेके जाना है तो गिट ऐड ऑल यानी कि डॉट लगा देंगे। फिर हम क्या करेंगे, गिट Commit माइनस एम और यहाँ पे कुछ भी टैग लगा देंगे, यानी कि फर्स्ट Commit, फर्स्ट Commit हमने कर दिया। उसके बाद हमारे पास क्या होता है, हमने उसको सेट कराना होता है, यानी कि लोकल रेपोजिटरी से सर्वर के साथ कम्युनिकेट कराना होता है। तो उसके लिए ये कमांड होती है गिट रिमोट ऐड ओरिजिन और उसका यूआरएल हमने पास कराना होता है, वो हमने करा दिया। फिर हमारे पास जो कमांड होती है गिट push ओरिजिन मास्टर, यानी कि हमारे पास लोकल रेपोजिटरी के अंदर जितना भी डाटा है वो हमने भेजना है, वो हमने भेजना है सर्वर पे। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कुछ फाइल्स हैं जो कि मुझे ऐड करानी है। तो ये हमारे पास एक फ़ोल्डर है गिट लेक्चर के नाम से। तो मैं अब क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं सबसे पहले आ जाता हूँ डेस्कटॉप पे आ जाता हूँ, क्योंकि जो हमारे पास फोल्डर है वो डेस्कटॉप पे पड़ा है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे डेस्कटॉप पे मैं आ गया। अब यहाँ पे मैंने चेक करना है कि कौन कौन से फोल्डर मेरे पास पड़े हुए हैं। तो मैं क्या करूँगा, एल एस की कमांड लिखूँगा, इससे मुझे पता चल जाएगा कि मेरे पास कितने फोल्डर मेरे डेस्कटॉप पे पड़े हैं। तो मैं क्या करता हूँ, इस फोल्डर के अंदर यानी कि वो फाइल्स मुझे एक्सेस करनी है, वो फाइल्स मुझे push करनी है, तो उस फोल्डर के अंदर मुझे जाना पड़ेगा। तो उसके फोल्डर के अंदर जाने के लिए सी डी और गिट डॉट माइनस लगाएंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, लेक्चर और स्लैश लगा देंगे। अब ये जो ऑटो कंप्लीट वाला होता है, यानी कि मैंने जब लिखा था लेक्चर कुछ भी लिख देता हूँ, ये ऑटो कंप्लीट हो गया। ये किस तरह होता है, जब टैब प्रेस करते हैं, कुछ भी आपने लिख दिया, यानी कि यहाँ तक लिखा, उसके बाद टैब प्रेस करते हैं तो ये ऑटो कंप्लीट हो जाता है। अगर उसको ये फोल्डर मिलता है, अगर नहीं मिलता तो कुछ भी कंप्लीट नहीं होगा, इसी तरह रहेगा। तो मैं क्या करता हूँ, उस फोल्डर के अंदर चला जाता हूँ। हमने क्या देखा था, इस डायग्राम को हमेशा याद रखना। सबसे पहले हमने क्या करना होता है कि एम्प्टी रेपोजिटरी बनानी होती है। फॉर एग्जांपल एम्प्टी रेपोजिटरी नहीं बनाते, गिट ऐड ही कर देते हैं सिंपली। तो इससे क्या होगा, हमारे पास ये गिट ऐड जो हो, हुआ है, ये इसके अंदर पहले से रेपोजिटरी बनी हुई थी। मैं आपको एक न्यू फोल्डर बना के दिखाता हूँ, गिट लेक्चर गिट कमांड्स के नाम से इसका रख देते हैं ना। तो हमने क्या किया, गिट कमांड का एक न्यू फोल्डर बनाया, न्यू फोल्डर बनाया और उसके अंदर मैंने क्या किया, एक न्यू फाइल बना देता हूँ। राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करके एक न्यू फाइल बना दी। हमने क्या किया, फाइल वन के नेम से कोई फाइल बना दी। अब क्या करता हूँ, इस फोल्डर के अंदर मुझे आना है, लेकिन मैं किस फोल्डर के अंदर हूँ, गिट लेक्चर के फोल्डर के अंदर। तो मुझे एक स्टेप पीछे आना है, तो मैं क्या करूँगा, सी डी डॉट डॉट लगाऊंगा तो उससे बाहर आ जाऊंगा, यानी कि उससे एक स्टेप पीछे आ गया और डेस्कटॉप पे मैं आ चुका हूँ। अब वो फोल्डर डेस्कटॉप पे पड़ा है, तो मैं क्या करूँगा, एल एस यानी कि चेक कराने के लिए, तो मेरे पास वो जो है ये हमारे पास है ये वाला, इसके अंदर हमने जाना है। तो मैं क्या लिखूँगा, सी डी, सी डी होता है उस फोल्डर के अंदर जाने के लिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे गिट और यहाँ पे मैं लिखूँगा कमांड्स, ऑटो कंप्लीट हो गया, फिर यहाँ पे उस फोल्डर के अंदर आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, गिट स्टेटस, स्टेटस हमें क्या बताता है कि हमारे पास अब इससे पहले भी एम्प्टी रेपोजिटरी बनानी है, तो यहाँ पे एम्प्टी रेपोजिटरी बन चुकी है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ आ रहा है, इनिशियलाइज्ड एम्प्टी गिट रेपोजिटरी, और उसकी लोकेशन बता रहा है कि यहाँ पे हमारे पास बन चुका है। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पे चेक कर लेते हैं, एम्प्टी रेपोजिटरी हमारे पास बन चुकी है। अब हमने क्या करना है कि गिट स्टेटस, अब ये कमांड भी उधर हम ऐड कर देते हैं और फिर देखते हैं कि इसका मतलब क्या होता है।
Git status. अब इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि हमारे पास जितना भी डेटा है स्टेजिंग एरिया से, वर्किंग डायरेक्टरी से स्टेजिंग एरिया के अंदर ऐड हुआ है कि नहीं हुआ। अगर हुआ है तो वो ग्रीन में आएगा, अगर नहीं हुआ तो वो रेड में हमें शो करेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे गिट ऐड और ऑल कर देते हैं। तो ऑल का मतलब क्या होगा कि वो सारी चीज़ें ऐड कर देगा। तो गिट अभी स्टेटस चेक करो तो ये ग्रीन में आ रहा है, यानी कि ये डाटा ऐड हो चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, गिट Commit कर देते हैं माइनस एम और फर्स्ट Commit, ये हमने Commit कर दिया। फिर हम करते हैं जी हमारे पास वो रिमोट हमें सेट करवाना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करके यहाँ पे एक मिनट, यहाँ से फिर कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे कॉपी किया, कॉपी करके यहाँ पे आया, मैंने कर दिया पेस्ट, पेस्ट कर दिया। यहाँ पे अब कनेक्शन बन चुका है। तो Git push origin master. अब जितना भी डाटा है लोकल रेपोजिटरी से वो कहाँ पे जा रहा है, हमारे पास सर्वर पे जा रहा है, यानी Github पे जा रहा है। तो ये यहाँ पे आए, यहाँ पे इसको जाके रिफ़्रेश कर दें। रिफ़्रेश किया तो हमारे पास जितना भी डाटा था यहाँ पे आ चुका है, ये देखें। तो अब अगर एक न्यू फाइल आप बनाते हैं, न्यू फाइल अगर आपने बनाई, यानी कि फ़ाइल टू के नेम से यह आपने बनाई, और यहाँ पे अब अगर आप स्टेटस चेक करते हैं तो वो रेड में शो करेगा, क्योंकि वो वर्किंग एरिया के अंदर है, स्टेजिंग एरिया के अंदर नहीं है। तो गिट ऐड ऑल कर दो। फिर अगर आप देखो गिट स्टेटस तो ये ग्रीन में आ चुका है क्योंकि वो ऐड हो चुका है। अभी फिर मैं करता हूँ git commit minus m second commit, ये मैंने ऐड कर दिया। अब मुझे क्या करना है, Git push origin master. तो अभी रिमोट सेट करवाने की नीड नहीं है क्योंकि पहले हमने करवा चुका था। और फिर अब हम क्या करेंगे, सिंपल इसको push करेंगे लोकल रेपोजिटरी से सर्वर पे। तो अब हमने push कर दिया तो ये हमारे पास, इसको रिफ़्रेश करें तो हमारे पास यहाँ पे सेकंड फाइल भी आ चुकी है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर, क्योंकि गिट में और भी कमांड्स होती हैं जो कि हम फर्दर लेक्चर के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने जितना भी थियोरेटिकल पार्ट डिस्कस किया था उसके लिहाज से यही हमारे पास कमांड्स बनती थी। तो इस लेक्चर के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।